इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें live history India.
गुजरात का जूनागढ़ अपने उपरकोट क़िले के लिए प्रसिद्ध है, जिसका इतिहास 2000 साल से भी पुराना है। एक समय जूनागढ़ पर बाबी नवाबों का राज था, जो 1947 में भारत और पाकिस्तान में विवादों का विषय बना। तब जूनागढ़ के नवाब भारत छोड़ पाकिस्तान चले गए। पर आज भी आपको इस शहर में यहाँ के नवाबी अतीत की झलकियां दिखाई देंगी। आइए जानते हैं जूनागढ़ और यहाँ के बाबी नवाबों की कहानी।
जूनागढ़ का अर्थ है पुराना किला और यहाँ का जो उपरकोट किला है वो बहुत ही प्राचीन है। इसका अगर हम जियोग्राफिकल लोकेशन देखें तो जो यहाँ का बहुत ही सेक्रेड और होली गिरनार पर्वत है उसके प्रवेश मार्ग पर यह किला स्थित है। इस किले का इतिहास 2000 साल से भी पुराना है और ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर मौर्यकालीन एक फोर्टिफिकेशन हुआ करता था। इसमें तथ्य हो सकता है क्योंकि अगर आप देखें तो जो गिरनार पर्वत है मौर्य काल में एक इम्पॉर्टेंट बुद्धिस्ट सेंटर हुआ करता था। उपरकोट क़िले के पास में ही बुद्धिस्ट केव्स हैं। यहाँ पर सम्राट अशोक का एडिक्ट भी है जो ये बताता है द द फैक्ट कि यहाँ पर सम्राट अशोक ने अपना एडिक्ट डाला कि मौर्य साम्राज्य में एक महत्वपूर्ण स्थान हुआ होगा, इसीलिए यहाँ पर वो एडिक्ट है। और प्लस अगर आप भारत के इतिहास में देखें तो हिंदू धर्मियों के लिए, बौद्ध धर्मियों के लिए और जैन धर्मियों के लिए गिरनार पर्वत का बहुत ही महत्व है। तो इन तीन धर्मियों का रिलीजियस स्थान होने के कारण गिरनार पर्वत और उसके प्रवेश पर स्थित ये किला बहुत ही महत्वपूर्ण था। आज का जो उपरकोट किला हम देखते हैं उसका निर्माण ये माना जाता है कि नौवीं शताब्दी में यहाँ के जो चूड़ासामा राजपूत राजा हैं उन्होंने करवाया। तो जूनागढ़ का और एक महत्व था, अगर आप देखें वहाँ के वहाँ से दक्षिण तक वहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण बंदरगाह है, जैसे कि वेरावल है, दीव है, जो काफ़ी व्यापार के केंद्र हुआ करते थे। प्लस वहाँ पास में सोमनाथ का मंदिर भी है जो प्राचीन भारत का सबसे इम्पोर्टेंट हिंदू धर्मियों के स्थानों में से एक था। और उसके उत्तर में द्वारका है, जो और एक हिंदू, हिंदुओं का बहुत ही महत्वपूर्ण तीर्थ था। तो ऐसा एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन होने के कारण जूनागढ़ का बहुत ही महत्व इतिहास में रहा। चूड़ासामा राजाओं ने यहाँ पर राज किया 1450 का दशक है, 1450s तक। और तब जो गुजरात सल्तनत है, जो चांपानेर, पावागढ़ और फिर अहमदाबाद से राज करते थे, उन्होंने एक बड़ी फौज लेकर जो महमूद बेगड़ा करके जो सुल्तान थे गुजरात के, उन्होंने यहाँ पर हमला कर लिया। तब राजा मंडलिक यहाँ पर राज किया करते थे। राजा मांडलिक के समय जूनागढ़ का और एक महत्व था कि यहाँ पर जो नरसिंह मेहता है, नरसिंह मेहता जिसे हम कहते हैं, जो गुजरात के सबसे इम्पोर्टेंट भक्ति पोएट्स में से एक और महात्मा गांधी के फेवरेट पोएट थे, वो जूनागढ़ से थे। और जो यहाँ पर उन्होंने वैष्णव ट्रेडिशन का प्रचार किया और एक बहुत ही फेमस भजन है उनका वैष्णव जनतो, जो महात्मा गांधी का जो फेवरेट भजन था और उनकी सभाओं में गाया जाता था, वो यहीं पर जूनागढ़ में ही उन्होंने कंपोज किया। चूड़ासामा राज खत्म होने के बाद यहाँ पर गुजरात सल्तनत का राज हुआ और फिर से you know एक और जूनागढ़ को एक स्ट्रेटेजिक महत्व मिला, क्योंकि उस समय पर जो पोर्तुगाली थे और जो ताकतें थी वो अपना जमाव कोस्ट पर उन्होंने अपना कंट्रोल लेना शुरू कर लिया था। उन्होंने जो ड्यू आइलैंड है वहाँ पर उन्होंने कब्जा कर लिया था और जो शिपिंग और जो इंटरनेशनल व्यापार गुजरात के तट पर होता था उस उस पर you know काफ़ी नोकझोंक जो गुजरात के सुल्तान थे और पोर्तुगालियों के बीच होती थी। और जो जूनागढ़ का किला है वहाँ पर तोहफे हैं जो एक्चुअली इजिप्ट से लाई गई हैं, क्योंकि जो गुजरात के सुल्तान थे उन्हें पोर्तुगालियों को रेजिस्ट करना था और फिर उन्होंने एक अलायंस किया था इजिप्ट के राजाओं के साथ और बाकी ताकतों के साथ पोर्तुगालियों को हराने के लिए, पर ऐसा नहीं हुआ और पोर्तुगालियों की जीत हुई और दीव 1961 तक पोर्तुगालियों के कब्जे में रहा। तो एक तरह से तो जो तट का जो कंट्रोल है गुजरात का वो तो चला ही गया था, पर जो काठियावाड़ प्रांत है उसे कंट्रोल करने के लिए जूनागढ़ बहुत ही महत्वपूर्ण रहा। करीब 1550 के दशक में जब बादशाह हुमायूं दिल्ली पर राज कर रहे थे और मुगलों के हमले बाकी राज्यों पर हो रहे थे, तब एक बाबी जो ट्राइब है अफगानिस्तान की, उसके काफ़ी लोग मुगल फौज में भर्ती हुए थे। और बहादुर खान जी बाबी है वो हुमायूं बादशाह के फौज में थे और उन्होंने काफ़ी मदद की थी चित्तौड़ की लड़ाई में, जो चित्तौड़गढ़ का किला है, जब हुमायूं ने उस पर हमला किया था, तो उसकी वजह से जो बाबी घराना है उन, उन, उन उसका महत्व मुगल कोर्ट में बढ़ने लगा। बाद में करीब 100 साल बाद 1650 के दशक में जब मुगल बादशाह शाहजहां का राज था, तब तक तो पूरे गुजरात और काठियावाड़ पर मुगलों का कब्जा हो गया था, तब जो बाबी घराने के लोग हैं उन्हें मुगल गुजरात में काफ़ी इम्पोर्टेंट ओहदे पर उन्हें रखा गया और वो डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस पर रहे। सन 1707 में जब मुगल बादशाह औरंगज़ेब का निधन हो गया तो मुगल साम्राज्य टूटने लगा और जो रीजनल ताकतें थी वो अपना स्वतंत्र राज्य चलाने लगी और यही कुछ हुआ सौराष्ट्र में। और लिटरली जिसे हम बोलते हैं सौराष्ट्र, you know hundred kingdoms या सौ राज्य, वो सौराष्ट्र उसमें बट गया। अगर आपको जूनागढ़ से अहमदाबाद जाना था तो लिटरली आपको 50 से 60 छोटे छोटे राज्य क्रॉस करके आपको जाना पड़ता था। तो इसका ये जो पॉलिटिकल टर्मोइल था और जो लड़ाइयाँ हो रही थी, इसका एडवांटेज लेकर जो वहाँ के जो बाबी नवाब थे उन्होंने अपने राज्य स्वतंत्र राज्य बनाए। और बाबियों के तीन प्रमुख राज्य थे। एक था सबसे बड़ा जिसमें था वो था जूनागढ़, दूसरा था बालासिनोर और तीसरा था राधनपुर। और अगर आप देखें तो जूनागढ़, बालासिनोर और राधनपुर, ऐसा you know गुजरात के तीन जैसे ट्रायंगल एक एक बनता है उसका। तो जो उन्होंने अपने राज्य बना बनाए और वहाँ पे राज करना शुरू किया। तो इस तरह से बाबियों ने अपने ये तीन राज्य बनाए और काफ़ी सालों तक जो बड़ौदा के गायकवाड़ राज परिवार है उन्हें वो ट्रिब्यूट देते रहे कि उन्हें हर साल एक ट्रिब्यूट देना पड़ता था। अराउंड 1800s में जो बड़ौदा के गायकवाड्स हैं उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ एक ट्रीटी की, एक तह किया और उसके तहत ये जो बाकी के जो ये जो सौराष्ट्र के और गुजरात के जो छोटे छोटे राज्य थे जो पहले गायकवाड़ों के अधीन थे वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन हो गए। और इसी तरह से जूनागढ़ राज्य भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में आ गया। वो जूनागढ़ जो रियासत थी वो 3000 स्क्वायर माइल्स की रियासत थी और सौराष्ट्र में सबसे अमीर और बड़े रियासतों में से एक थी। आई I mean mean, उसके साथ उसकी कंपैरिजन करें तो सिर्फ जामनगर और भावनगर ही थे। तो बहुत ही एक महत्वपूर्ण और प्रेस्टिजियस रियासत थी। जूनागढ़ का सबसे बड़ा एडवांटेज था कि उनके पास पोर्ट्स थे, जैसे कि वे उनका मुख्य पोर्ट था वेरावल था, फिर और छोटे-छोटे बंदरगाह थे जैसे कि चोरवाड़ और ये जो बाकी एरियाज है। और उस समय पर अगर आप देखें तो जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है वो रियासतों को अपने पोर्ट्स नहीं अलाउ करते थे, बिकॉज वो चाहते थे कि जितना भी व्यापार हो वो सारे ब्रिटिश पोर्ट्स के थ्रू हो। पर बिकॉज जूनागढ़ ने अपने पोर्ट्स डेवलप किए थे, काफ़ी इंटरनेशनल व्यापार जूनागढ़ स्टेट के साथ होता था, जिसकी वजह से जूनागढ़ स्टेट के पास काफ़ी संपत्ति आ गई थी। अराउंड 1870s के दशक में जूनागढ़ पर नवाब महाबत खान जी द सेकेंड का राज था और उन्होंने एक काफ़ी मॉडर्नाइजिंग रोल अदा किया। यहाँ पर शिक्षा, यहाँ पर सड़कें, यहाँ पर विकास, काफ़ी विकास काम उस समय हुआ। और एक महत्वपूर्ण बात ये थी कि अगर आप जूनागढ़ देखें तो उसमें काफ़ी जो सौराष्ट्र के जंगल थे उनका समावेश था और इन जंगलों में गीर लायन जिसे हम कहते हैं, जो एशियाटिक लायंस है, वहाँ पर काफ़ी बड़ी तादाद तादाद में थे। नाउ अनफॉर्चुनेटली शिकार की वजह से और जो फॉरेस्ट है उसके डिस्ट्रक्शन होने की वजह से काफ़ी उनकी संख्या बहुत घट चुकी थी। पर उन्होंने पहली बार एक ऐसा रूल बनाया कि सिर्फ परमिशन के बिना आप एशियाटिक लायन का शिकार नहीं कर सकते हैं। तो वो एक कंजर्वेशन की एक इनडायरेक्ट शुरुआत थी। 1890s में जब नवाब महाबत खान जी द सेकेंड का निधन हो गया, तब उनका एक बहुत ही खूबसूरत मकबरा जूनागढ़ में बनाया गया और ये महाबत खान का मकबरा एक जूनागढ़ शहर का एक लैंडमार्क है। वो एक उसका एक बहुत ही यूनिक कंस्ट्रक्शन है, उसका आप सिमेट्री देखिए। मेरा मानना है कि देश के सबसे खूबसूरत मकबरों में से एक है और थैंकफुली आई मीन डिस्पाइट ये जो पॉलिटिकल चेंजेस हुए हैं और राज आए हैं राज गए हैं, पर वो एक वो अच्छी स्थिति में आज भी हैं। और अगर आप देखें तो नवाबी बिल्डिंग्स में वो सबसे वेल मेंटेन्ड नवाबी बिल्डिंग है जूनागढ़ की। जूनागढ़ के इतिहास के और इनफैक्ट भारत के इतिहास के सबसे रंगीन और इंटरेस्टिंग शासकों में से एक थे जूनागढ़ के आखिरी नवाब महाबत खान जी द थर्ड. तीसरे महाबत खान जी जो थे वो जानवरों से बहुत प्यार करते थे और जो गीर लायन है उनके कंजर्वेशन के लिए उन्होंने काफ़ी काम किए। इनफैक्ट जो मोर है, पीकॉक्स, उनके लिए भी, उनके प्रोटेक्शन के लिए भी उन्होंने काफ़ी काम किए। और इनफैक्ट अगर हम कहें तो आज अगर गीर में एशियाटिक लायन बचे हुए हैं तो नवाब महा, तीसरे महाबत खान जी के एफर्ट्स की वजह से ही बचे हुए हैं। पर उनका जो जिंदगी का एक biggest love of his life वो था कुत्ते, और ऐसा कहा जाता है कि उनके पास हजारों कुत्ते थे। आई I mean mean, ऐसी ऐसी कहानियां हैं और ये सिर्फ कहानियां नहीं है, इनफैक्ट यू नो ये ऐतिहासिक तथ्य है कि जो उनके जो कुत्ते थे वो एयर कंडीशन कैनल्स में रहते थे। तो नवाब महाबत खान जी तीसरे और उनके जो कुत्ते का प्रेम है उसकी सबसे फेमस कहानी है जिसे हम बोलते हैं the dog wedding of जूनागढ़ या कुत्तों की शादी। तो नवाब महाबत खान जी जो है उनकी एक फेवरेट डॉग थी जिसका नाम था रोशनारा, और उन्होंने अपने जो दीवान है प्राइम मिनिस्टर, उनका एक कुत्ता था बॉबी करके, उसके साथ उन्होंने कहा कि हम इनकी शादी करवाएंगे। और एक लिटरली कुत्तों की एक बारात निकली थी हाथी पर जूनागढ़ में, और you know एक मेजबानियां लगी थी, बैंक्वेट्स लगे थे, और एक बहुत ये आई थिंक प्रिंसली हिस्ट्री का एक बहुत ही मज़ेदार किस्सा है। जनरली जूनागढ़ रियासत का इतिहास अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि यहाँ के जो नवाब थे वो काफ़ी प्रोग्रेसिव और टॉलरेंट थे। जैसे कि you know आपको कभी हैदराबाद या भोपाल के इतिहास में आपको ये संदर्भ मिलता है कि कभी हिंदुओं पर अत्याचार किया हो या जुल्म किया हो, पर वैसा जूनागढ़ में कभी हुआ नहीं। वो बहुत ही जो यहाँ की जो हिंदू जनता थी वो काफ़ी खुश थी। अनफॉर्चुनेटली वो कहते हैं ना कि आपकी एक गलती आपके पूरे you know इतिहास को काला कर सकती है, और वैसी ही एक गलती हुई नवाब महाबत खान जी के साथ 1947 में। जब भारत आज़ाद होने लगा तो जितनी भी रियासतें थी उनको ऑप्शन दिया गया कि आप आइदर पाकिस्तान या हिंदुस्तान को ज्वाइन कर सकते हैं। जो आसपास की जो सारी रियासतें थी उन्होंने हिंदुस्तान को ज्वाइन किया। तब क्या हुआ, उस समय के जो जूनागढ़ के दीवान थे वो थे सर शाहनवाज भुट्टो, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पिताजी और जो फेमस पाकिस्तानी पॉलिटिशियन है बेनज़ीर भुट्टो, उनके दादा। और सर शाहनवाज भुट्टो ने नवाब साहब को कहा कि आप हिंदुस्तान को मत ज्वाइन कीजिए, आप पाकिस्तान ज्वाइन कीजिए। तब जूनागढ़ के जो नवाब है उन्हें you know बाकी जो राजा हैं जामनगर, गोंडल और उन सब ने सलाह दी कि आप हिंदुस्तान ज्वाइन कीजिए, पर उनकी सलाह न मानकर नवाब महाबत खान जी ने पाकिस्तान के साथ एक्ट ऑफ एक्सेशन साइन किया, जिसका मतलब था कि जूनागढ़ पाकिस्तान का पार्ट बन गया। उसकी वजह से क्या हुआ, जो आम जनता है जूनागढ़ की उसमें एक विद्रोह हुआ। श्यामल दास गांधी करके एक स्वतंत्रता सेनानी थे, उन्होंने एक मुहिम चलाई नवाब के खिलाफ, और लिटरली जो नवाब का जो एडमिनिस्ट्रेशन था उन उनके हाथों से सत्ता चली गई, और जिसे उस समय अर्जी हुकूमत या लोगों की हुकूमत कहा जाता था, उन्होंने लिटरली ज़्यादातर जूनागढ़ पर कब्जा कर लिया।
तो लोगों के विद्रोह के कारण नवाब साहब डर गए और एक दिन एक हवाई जहाज़ में अपने हीरे जवाहिरात, अपने बीवी और बच्चे, अपने फेवरेट कुत्ते और एक वेटनरी डॉक्टर के साथ नवाब साहब कराची चले गए। नवाब पाकिस्तान जाने के बाद भारत सरकार ने यहाँ पर एक रेफरेंडम करवाया और भारी बहुमत से जो जूनागढ़ की जनता है उन्होंने भारत का पार्ट बनना स्वीकार किया और जूनागढ़ भारत का एक अभिन्न अंग बन गया। जूनागढ़ रियासत से जुड़ी दो और इंटरेस्टिंग बातें हैं। एक, जूनागढ़ के जो नवाब थे उनका एक समर पैलेस हुआ करता था चोरवाड़ गांव में, जो एक बीच पर बना हुआ था। तो इसी गांव का एक युवक जब ये मर्जर और ये सो जो जो झगड़े इंडिया पाकिस्तान के बीच और नवाब के बीच चल चल रहे थे, तो वो इन्वॉल्व था कि नवाब के खिलाफ डेमोन्स्ट्रेशन में और नवाब के खिलाफ सभाओं में। ये युवक आगे चलकर भारत का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट बना और उसका नाम था धीरूभाई अंबानी। दूसरी बात यह है कि जब जूनागढ़ भारत का हिस्सा बना तो यहाँ पर जो सोमनाथ मंदिर था उसका उसके अवशेष बने हुए थे, क्योंकि वो इतनी बार टूटा था। तो कन्हैयालाल मुंशी और जो भारत सरकार है मिलकर एक पब्लिक सब्सक्रिप्शन के साथ उन्होंने सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किया और आज भी ये खूबसूरत सोमनाथ मंदिर देखा जा सकता है। सैडली आज जूनागढ़ का इतना महत्व नहीं है जितना इतिहास में हुआ करता था, पर आज you know Girnar पर्वत के कारण और यहाँ पर आ, आ रहे जो पिलग्रिम्स हैं, जो श्रद्धालु हैं, उनके कारण काफ़ी लोग यहाँ पर आते हैं। पर सैडली यहाँ की जो नवाबी विरासत है वो ऑलमोस्ट ख़त्म होती जा रही है। अभी जो महाबत खान जी का मकबरा है उसे छोड़कर जो उनके महल हैं और हवेलियाँ हैं, बाकी जो बिल्डिंग्स हैं वो खंडर हो चुकी हैं। और आई मीन जो भी हुआ हो 1947 में, सच बात तो ये है कि ये हमारे इतिहास का एक भाग है और हमें उसे प्रिजर्व करना चाहिए। तो होपफुली अब टूरिज़्म के चलते और एंड ऑल यहाँ की नवाबी बिल्डिंग्स का प्रिजर्वेशन हो और जूनागढ़ का आगे भी एक गौरवशाली इतिहास हो।